कोई जनता दल्यू का अस्तित्व समाप्त करने वाले का इस्तित्व राजनीतिक इस्तित्व समाप्त हो जाएगा। जनता दल्यू का अस्तित्व रूट गहाँ तक है। उसका जड़ बहुत मजबूत है। और RCP सिंग जैसे सैक्डो RCP सिंग जनता दल्यू के स्तित्व को समाप्त नहीं कर सकते हैं। कि वो भारतिय जनता पार्टी के एजेंट के रूप में, इसलिए पहले हुए एजेंट के रूप में थे, अब आज सीधे जोइन कर रहे थे, इसमें कोन नया बात है। अरे वो तो नितीश कुमार जी के स्टाफ थे, नौकरी कर रहे थे, राजनीती की इच्छा उन्होंने व्यक्त की, नितीश कुमार जी ने उनको बना दिया, उनको क्या मालू मैं जनता दल्यू क्या है। वो 43 सीट पर पहुँचाने में भारतिय जनता पार्टी के साथ मिलके, हमारी पार्टी के राश्टिय देख से रहते हुए, उन्होंने साजिस की, उन्होंने खडेंदर किया, और पार्टी को 43 सीट पर पहुँचा दिया। कि स्री पिस सिंह साहिब ने कहा है, कि वो 12 बहुच्पा जोइन करने का एलान वने किया। यह तो बहुत पहले से मालूम था, हमने बहुत पहले कहा, कि वो भारतिय जनता पार्टी के एजेंट के रूख में, पार्टी के रास्ट्य अध्यक्ष रहते हुए, पार्टी में काम कर रहे थे और नितीश कुमार जी को कमजोर कर रहे थे और नितीश कुमार जी ने उनको पहचान लिया और पहचानने के कारण ही उनका टिकट काट दिया तो इसलिए अब पहले हुए एजेंट के रूप में थे अब आज सीधे जोईन कर रहे थी इसमें कोन निया बात है इसमें कोई खास बात नहीं है यह आम लोग पहले से जान रहे थे कि उनका क्या धंदा चल रहा है और स्टिपी सी कह रहे हैं सर जन्ता दल्यू के बात उन्होंने कही है कि जन्ता दल्यू का स्थित्व समाप्त करने वाले का स्थित्व राजनेतिक स्थित्व समाप्त हो जाएगा उनको मालूम क्या है जन्ता दल्यू कब बना जन्ता दल्यू कैसे बना जन्ता दल्यू किन कारणों से बना क्या इतिहास भुगल उनको मालूम है अरे वो तो नितीश कुमार जी के स्टाफ थे नौकरी कर रहे थे राजनीतिक इच्छा उन्होंने व्यक्त की नितीश कुमार जी ने उनको बना दिया उनको क्या मालूम है जनता दलियू क्या है जनता दलियू का एसले के जट तक कुछ कुछ दिन राष्टिय अध्यक्ष रह लिये और नितीज जी उनको जनता दल्यू का राष्टिय महासचिप संगठन बना दिये तो उन जनता दल्यू समझ गए इस फाइल है इस चार पढ़ना फाइल का पढ़ लिजिए और समझ जाईएगा जनता दल्यू का इस्तित्व रूट गहाऊ तक है उसका जड़ बहुत मजबूत है और आर सीपी सिंग जैसे सैकड़ों आर सीपी सिंग जनता दल्यू के इस्तित्व को समाबत नहीं कर सकते हैं अब कर रहे हैं कि बिले हो जाएगा जनता दल्यू का आपको मात कर रहे हैं क्या थे आप नितीश कुमार जी ने आपको जितना सम्मान दिया जिस पार्टी ने आपको सम्मान दिया जिस पार्टी ने आपको यहां तक पहुँचा दिया कि आप बोलने के लाइक भी है ये बोलने के लाइक आपको किसने बना है नितीश कुमार जी ने आपको बोलने के लाइक बना है आज जो ब्यानबाजी भासन दे रहे हैं और बड़ा राजनितिक पड़का राजनितिक वो स्टालवर्ड बने हुए हैं किसने पहचान दिया ये पहचान नितिश कुमार जी ने दिया आपको आपको राजसभा का दो टर्म MP बनाया आपको पार्टी के राष्ट्य महास्चिप संगटन बनाया और 2020 में उन्होंने खुद इस्तिफा देके आपको राष्ट्य देख्ष बनाया और जिस पार्टी ने आपको दिया उसके बारे में आप इस तरह की बात कर रहें ये वही इस तरह की बात वही कर सकता है जिसका चरित्र साफ नहीं जिसका मन मैला हो और उनका मन मैला था और 2020 के विधान सभा के चुनाव में ही उनका मन मैला हो गया था ये हम लोग को पता है वो 43 सीट पर पहुँचाने में भारतिय जंता पार्टी के साथ मिलके हमारी पार्टी के रास्टिया देख से रहते हुए उन्होंने साजिस की उन्होंने खडेंद्र किया और पार्टी को 43 पर पहुँचा दिया नितीज कुमार जी ने जो उन पर भरोशा किया था नितीज कुमार जी ने उन पर जो विश्वास किया था उससे उन्होंने विश्वास गात किया उन्होंने नितीज कुमार जी के पीठ में छुरा भोकने का काम किया और आप परवचन दे रहे हैं है एजेंट तो थे ही आप तो चले गए आज इस पार्टी में ती तो सब को मालूम था कि आज नकल आपको जाना ही ता करिएगा क्या आप कौन पूछेगा आपको आप कह रहें मंत्री बनने के लिए नितीश कुमार जूट बोल रहें सर्म भी नहीं आ रही आपको बोलते हुए जिस आदमी ने आपको इतना इज़द दिया इतना सम्मान दिया उसको कह रहें जूट बोल रहें सच्चाय है कि नितीश कुमार जी को जब फोन गया तो नितीश कुमार जी ने भारत सरकार के ग्रीह मंत्री श्री अमीच साह जी को ये कहा कि पार्टी के राष्टी अध्यक्स से पूछ लिजिए पार्टी के राष्टी अध्यक्स का क्या फर्ज था दोहजार उनीस में नितीश कुमार जी ने एक स्टैंड लिया था कि हमको सांकेतिक भागीदारी नहीं समानुपातिक भागेदारी चाहिए अगर पार्टी के राष्टी अध्यक्स नितीश कुमार जी ने स्टीफा दे के आपको बनाया तो आपका फर्ज था आपका करतब बता कि आप नितीश कुमार जी के दोहजार उनीस के स्टैंड को सपोर्ट करते और कहते कि जो उस समय का नितीज जी का और हमारी पार्टी के जो नेता है उनका जो स्टैंड था उसे स्टैंड पर आज हम कायम है